रसोई घर में रोज़ाना काम में इतने तरह के बर्तन इस्तेमाल होते हैं, खाना बनाने के लिए अलग बर्तन, खाना परोसने के लिए और खाना बाहर ले जाने के लिए। ये जो टिफ़िन का स्टैंड है बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था, इसके जो अंदर के बॉक्स थे सारे फट गए थे, तो उनका मैंने किसी ना किसी तरीके से रीयूज़ कर लिया था दोस्तों। पर ये जो स्टैंड था इसका रीयूज़ कैसे किया जाए समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन अभी कुछ दिनों से दीपावली की डेकोरेशन की जो मैं तैयारियां कर रही थी उसी में मुझे एक आइडिया आया। तो ये स्टैंड मैंने अच्छे से धो लिया है क्योंकि इसमें जंग लगा था, धूल लगा था, तो उसको साफ़ कर लेंगे। ये एक छोटा सा ग्लास जो काम में नहीं आता था, स्टोर रूम में पड़ा था, तो इसमें भी बहुत ज़्यादा जंग लग गया था और एक छोटा सा छेद भी हो गया है जंग लगने की वजह से। एक कप था जिसका ये हुक टूट गया है, तो इसको भी हम आज इस्तेमाल कर लेंगे। और ये देखिए कांच का ग्लास ऐसे ना चटक गया है पर टूटा नहीं है, तो इसका हम रीयूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे इसे हम डेकोरेटिव आइटम बना सकते हैं। प्लास्टिक के स्पून और ये जो प्लास्टिक की दही वाली कटोरी आती हैं, इनका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। रसोई घर में ऐसे बहुत सारे बर्तन होते हैं जो इतना बेकार हो जाते हैं, हम किसी को दे भी नहीं सकते हैं, तो उन्हें हम रख देते हैं कबाड़ घर में, क्योंकि ऐसे बर्तनों से हम DIY बना सकते हैं बहुत ही सुंदर सुंदर। ये सारे बर्तन मैंने सुखा लिए हैं, अब इसके ऊपर स्प्रे पेंट करूँगी। यहाँ पर मैंने गोल्डन स्प्रे पेंट लिया है और ये बहुत पुराना हो गया है, तकरीबन एक साल पहले लिया था। तो इसे अच्छे से हिला लेंगे, वरना इस पर कलर की जो शाइनिंग है अच्छी नहीं आती है। तो जब भी स्प्रे पेंट करें तो उसको अच्छे से सेक कर लें कुछ मिनट के लिए, उसके बाद ही स्प्रे करें। आज हवा थोड़ी ज़्यादा चल रही है, तो जब भी हम ऐसे स्प्रे डालते हैं ना तो आधे से ज़्यादा उड़ ही जा रहा है। तो यहाँ पर मैंने ब्रश भी ले लिया है, थोड़ा पास से डालते हैं तो इकट्ठा एक जगह ज़्यादा हो जाता है, तो उसको मैंने ब्रश से फैला दिया है। स्प्रे पेंट करने के बाद मैंने इन सारे बर्तनों को धूप में रख दिया है कुछ देर के लिए, ताकि ये सूख जाएं। तब तक हम अपना जो अगला DIY है उसको देख लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर हमने ये कटोरी ली है, इसमें दही आता है, इसके बीच में हमने होल कर लिया है एक, उसके बाद ऊन से इसको पूरा ऐसे भर देंगे। तो यहाँ पर एक ही कलर का ऊन लगाने की बजाय मैंने चार कलर के ऊन लिए हैं, जिससे इसका डिज़ाइन थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगे। अब पता नहीं ज़्यादा अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, लेकिन मुझे आइडिया अच्छा लगा तो मैंने ऐसा बनाया है। कमेंट करके दोस्तों ज़रूर बताइएगा कि ये कैसा लग रहा है। चाहें तो आप इसे हैंगिंग भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इससे दिया होल्डर बना रही हूँ। इसके नीचे वाले बेस में मोती की माला लगा दी है मैंने और ऊपर का स्टैंड बनाने के लिए चाहे तो आप ऐसी चूड़ी भी रख सकते हैं। ये सुंदर सी जो बैंगल ऊन और गोटा पट्टी से बनी हुई है दोस्तों, इसकी वीडियो चैनल पे अपलोड है, तो आज मैंने आपसे नहीं शेयर की है कि इसे कैसे बनाते हैं। तो ये सुंदर सा मेरा दिया होल्डर बन करके तैयार हो गया है। नेक्स्ट DIY में हमने जो कांच का ग्लास पेंट करके रखा था सूख गया है, तो अब इसके ऊपर लेस पट्टी लगाएंगे। चाहे तो इस पर मिरर वर्क का भी काम कर सकते हैं, लेकिन लेस पट्टी एकदम कम बजट में है तो इसी से हम इसे कवर कर देंगे। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये ग्लास बनने के बाद में, और इस पर पेंट कर दिया है तो इसकी मजबूती बढ़ गई है। अब ये टूटेगा भी नहीं, इसमें कहीं भी क्रैक नहीं नज़र आ रहा है जो अंदर से चटक गया था। मैं इसे दिया स्टैंड की तरह इस्तेमाल कर रही हूँ, चाहे तो आप इसे फ्लावर पॉट भी बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। या फिर आप इसमें मेकअप का सामान भी रख सकते हैं या इसे पेन पेंसिल होल्डर भी बना सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों टूटा हुआ कप। ऐसी कप को किचन में कोई भी इस्तेमाल नहीं करता है दोस्तों, लेकिन डेकोरेशन में इस्तेमाल कर सकते हैं। जहाँ से इसका कुंडा निकला था वहाँ पर मैंने लगा दिया है गोल्डन कलर, क्योंकि इसके ऊपर पूरा पेंट नहीं कर रहे थे तो वहाँ का अच्छा नहीं लग रहा था, पेंट निकला हुआ था, इसीलिए गोल्डन कलर कर दिया। उसके बाद मैंने देखिए इसको बस सिंपल सा दिया होल्डर बना लिया है। इसके कलर वैसे भी अच्छे लग रहे थे तो मैंने इसको पेंट करना सही नहीं समझा। आपको कैसा लग रहा है आइडिया दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या मुझे इस पर पेंट करना चाहिए था या कोई दूसरी डिज़ाइन बनानी चाहिए थी? इससे मैं एक दूसरे तरह का दिया होल्डर बनाऊंगी, तो उसके लिए यहाँ पर मैं बर्फ़ी कट मिरर लगा रही हूँ। मिरर लगाने के बाद ना ये फ्लावर शेप में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है कप। इस टूटे हुए कप से इतना सुंदर दिया होल्डर बन करके तैयार होगा कि आपको यकीन ही नहीं होगा दोस्तों। और आपने जितने भी कप फेंके हैं ना, आज के बाद आपको अफसोस होगा। तो देखिए ऐसे भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ऐसी लाइट है ना तो कप के अंदर रख दीजिए, बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। जैसे ना कोई बल्ब है या फूल, ऐसा ना इसका डिज़ाइन आ रहा है। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रही है। बस इसमें मैंने कुछ मिरर ही लगाए हैं ऊपर के बेस में और ये बहुत ही सुंदर लग रही है। दिवाली पर ऐसे सुंदर सुंदर से डेकोरेटिव आइटम तो पैसे खर्च करने पर भी आपको मार्केट में नहीं मिलेंगे दोस्तों, जो आप घर में कबाड़ से बना सकते हैं बिना एक पैसा खर्च किए। तो देखिए यहाँ पर हमने पानी से जलने वाला दिया बना लिया है, जो कि दो ही चम्मच से रात भर दिया जलता रहता है, बहुत कम तेल लगता है। तो इसे बनाते कैसे हैं दोस्तों, आप हमें कमेंट करके बताइएगा, तो हम इसकी वीडियो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे अगर आप जानना चाहते हैं। जब ऐसे हम दिया बनाते हैं तो उसके लिए कांच के कटोरी ग्लास की ज़रूरत पड़ती है, तो ऐसे टूटे हुए कप से भी हम ये पानी से चलने वाले दिया बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगते हैं और टूटी हुई कप का इस्तेमाल भी हो जाएगा उन्हें फेंकने की बजाय।
नेक्स्ट आइडिया में हम बना रहे हैं दोस्तों, ये जो टिफ़िन का स्टैंड है, इसके ऊपर गोल्डन पेंट तो किया था, लेकिन वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। तो अब इसके ऊपर हम ये जो ऑयल पेंट है येलो कलर का, उसे करेंगे। तो अच्छे से पेंट करने के बाद जब ये सूख गया है, उसके बाद हम इसके ऊपर बाकी का वर्क करेंगे। चाहें तो आप पेंट करके इसको ऐसे दिया होल्डर की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपके घर में ऐसे ये बेकार पड़ा है तो इस दिवाली आप इसे ऐसे दिया होल्डर की तरह ज़रूर इस्तेमाल करिएगा। अच्छा लगता है लुक वाइज, बस आपको इसे पेंट कर देना है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा और डेकोरेट करूँगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है लेस पट्टी, आप अपनी पसंद का ले सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। मेरे पास ये वाली लेस पट्टी थी, एकदम सस्ती होती है, ज़्यादा महंगी नहीं आती है। और इसके ऊपर हमने पेंट पहले से कर दिया है तो बहुत ज़्यादा फैंसी और महंगी लेस लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये वाली लेस पट्टी भी काफ़ी इसके ऊपर अच्छी लग रही है। तो पूरे इसके जो साइड थे हमने अच्छे से कवर कर लिया है। लेस पट्टी लगा देने के बाद ये ना रात में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है, दिन में भी अच्छा लगता है पर रात में इसकी खूबसूरती बढ़ जाती है। उसके बाद नीचे का जो बेस है उसमें मैं ऐसी लेस पट्टी लगाऊंगी जिससे ये पूरा कवर हो जाए। तो देखिए ऐसे यहाँ इसको हम चिपका देंगे। लेस पट्टी थोड़ी सी मेरे पास ज़्यादा थी तो मैंने दो बार इसको लगाया है, जिससे ये थोड़ा सा घना भी हो गया है और ज़्यादा सुंदर लगने लगा है देखने में। तो देखिए ये हमारा सुंदर सा लैंप बन कर के तैयार हो गया है। आज इसका ये वाला रूप देख करके ना मुझे अफसोस हो रहा है, इतने सालों से ये कबाड़ घर में पड़ा हुआ जंग खा रहा था और ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, बस थोड़ी सी काया पलट करने की देर है। तो देखिए आप इसे जितना सजाएंगे ये उतना ही ज़्यादा सुंदर लगता है। मेरे पास थोड़े से पॉम पॉम और कुछ बेल पड़ी हुई थी तो मैंने ऐसे भी इसको देखा थोड़ा सा सजा करके कि कैसा लगेगा। तो आप ऐसे इसको हैंग भी कर सकते हैं या फिर टेबल पे भी रखना है तो ये वाली लड़ी मत लगाइएगा, चाहे तो आप इसे फ्लावर पॉट की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तक इसके ऊपर पेंट नहीं हुआ था दोस्तों ये मेरे किसी काम का नहीं था और पेंट करते ही बस इसके यूज ही यूज हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट आइडिया। यहाँ पर हमने ये जो स्टील का छोटा सा ग्लास पेंट किया था, सूख जाने के बाद इसके ऊपर हम काम करेंगे। तो यहाँ पर लेस पट्टी लिया है। एक बार मैंने इसके पूरे ग्लास पे ऐसे राउंड में लेस पट्टी लगा करके देखा ये कैसा लगेगा। कई बार ना पहले से लेस पट्टी कट करने की बजाय दो तीन बार आप देख लीजिए कि ये कैसे ज़्यादा अच्छा लगेगा, उसके बाद लेस पट्टी करते कट करते हैं मतलब तो ख़राब नहीं होती है। कई बार ना हमारा लेस पट्टी इसी वजह से ज़्यादा ख़राब हो जाता है। तो वो वाला आइडिया मुझे अच्छा नहीं लग रहा था दोस्तों, तो मैंने नीचे और ऊपर लेस पट्टी लगाया उसके बाद एक गोटा मोती इसके ऊपर ग्लू गन से खूब अच्छे से चिपका दिया है ताकि इसे जब भी हम हैंगिंग की तरह इस्तेमाल करें तो ये टूटे नहीं। बीच में खालीपन भरने के लिए मैंने चार पांच मिरर लगा दिए हैं। तो देखिए इसे मैं हैंगिंग बना रही हूँ। तो ऊपर का बेस आप जैसा चाहें वैसा रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुछ छोटे बड़े साइज़ में मोती लिए हैं और ये जो गोटा पट्टी थी इसी की मैंने डोरी बनाई है, क्योंकि ये अच्छी लगती है। अगर कोई धागा लगाते हैं तो वो मैच नहीं करता है, चूड़ियों से अलग ही चमकता है तो अच्छा कम लगता है। ये मेरे पास ये जो बैंगल थी बनाई हुई पहले से रखी थी तो इनको मैंने लगा दिया है। अब ये ग्लास है तो थोड़ा सा मुझे इसके अंदर आवाज़ चाहिए थी। कुछ घंटियाँ प्लास्टिक की होती हैं जिनमें आवाज़ नहीं आती है और कुछ घंटियाँ होती हैं जिनमें आवाज़ आती है, लोहे की होती हैं, लेकिन इनमें जंग ना लगे तो इसलिए गोल्डन कलर का पेंट कर दिया जाता है। थोड़ी सी महंगी आती हैं। तो चार घंटियों को मैंने धागे में पिरोया, उसके बाद धागे को लंबा किया, फिर ग्लू गन से चिपका दिया है। ये छोटा सा ग्लास एकदम बेल के ही साइज़ का था तो मैंने देखिए ऐसे ना इसको वॉल हैंगिंग की तरह इस्तेमाल किया है। और आप इसे ना जब भी आवाज़ करना चाहें तो आवाज़ भी कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मजबूत है और सुंदर तो मुझे बहुत लग रहा है बनाने के बाद में। आपको कैसा लग रहा है दोस्तों? आइडिया अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ पर ना ये हमने ढक्कन लिया है जैम का। बहुत सारा ऐसा किचन में छोटा-छोटा सा जार होता है, कई बार टूट जाता है तो उसमें प्लास्टिक का ढक्कन है या लोहे का है तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि लोहे का ढक्कन ना जब हम ऐसे बनाते हैं तो ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। प्लास्टिक का थोड़ा सा जलने का डर रहता है। अब हम इसे दिया होल्डर बना रहे हैं तो ये लोहे का है तो अच्छा काम करेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा जलने का डर नहीं रहता है। प्लास्टिक का कई बार ना नीचे का बेस जल जाता है तो हो सके उसमें मत बनाइएगा दोस्तों। लेकिन ऐसे जैम के ढक्कन अगर पड़े हुए हैं तो ये प्यारा सा सुंदर सा दिया होल्डर ज़रूर बनाइएगा, बहुत अच्छा लगता है और मिनटों में बन जाता है दोस्तों। इसकी शॉर्ट वीडियो मैंने आपसे कई दिन पहले ही शेयर की थी, जिसे आप लोगों ने दोस्तों बहुत पसंद किया था, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और शॉर्ट वीडियो देखने के बाद जितने भी लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उन सबको हैप्पी दीपावली एडवांस में। ये जो आप 10 से 12 मिनट की वीडियो देखते हैं दोस्तों, इसको भी आप स्किप करके देखते हैं, जबकि इसको बनाने में एक से दो दिन या तीन दिन का भी टाइम लग जाता है। ये जो आप एक मिनट के DIY देखते हैं, इनको बनाने में तीन से चार घंटे भी लग जाते हैं और कई बार ना ये बनने के बाद सुंदर ही नहीं लगते, ख़राब हो जाते हैं। वो आइडिया तो आपसे कभी शेयर ही नहीं किया जाता है, जो परफेक्ट होता है वही आपको दिखाया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के हमारे सारे DIY आपको कैसे लगे हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट आइडिया के साथ।